दोस्तो हर रसोई में खाना बनाने के लिए प्याज कपरियों के किया जाता है क्योंकि प्याज खाने के रंगत स्वाद और पोश्टिकता को बढ़ाती है हलनकि प्याज काड़ते वक्त आंकों से आशु आने लगते हैं लेकिन फिर भी हर कोई प्याज के बिना नहीं रह पाता है दोस्तो महगाई के इस दोर में प्याज चाहे 100 रुपए में 1 किलो मिले या फिर 10 किलो मिल जाए लेकिन प्याज तो हमें चाहिए ही और आखिर प्याज क्यों न चाहें क्योंकि प्याज में कई बहतरीन भोशक तत्व मुझूद होते हैं ये सभी तत्व नाड़ी संस्तान, शारिरिक, मानसिक और कामशक्ती को ताकत परताना करता है जहां दोस्तो कामशक्ती के लिए प्याज बहुत ही ज्यादा फाइदे बंद होता है लेकिन अब मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूं उसे जान कर आपको थोड़ी सी हरानी जरूर होगी क्योंकि अभी तक प्याज को हम केवल चौका लगा कर या फिर सलात इक्तियादी के रूप में इस्तिमाल करते थे लिकना आज मैं आपको प्याज की चाय की पूरी रेसिपी और गजब के फाइदों के बारे में विस्तार से बताऊंगा तो दोस्तो देर किस बात की आप आज से ही प्याज और प्याज की चाय को अपने जीवन और आहार में जरूर सामिल कर लीजी आज मैं आपको इस वीडियो के जरी तीन बहतरी नुस्कों के बारे बताऊंगा और स्टेप बाई स्टेप आपको ये भी बताऊंगा कि किन बेमारियों में ये आपके लिए फाइदे मंद होता है तो दोस्तों बिना स्किप किये वीडियो का आप अन तक जरूर देखें और क लग का फ्रियोग में प्याज अद्रक और देशी घी का फ्रियोग करके हम एक नुस्का त्यार करेंगे जो कि मस्तिसका टाकत को बढ़ा कर हमारे समर्न स्क्थी को बढ़ाता है वहीं पर तीसरे नुस्के में हम जानेंगे कि प्रीलिया को दूर करने के लिए प्याज कप्रियों किस परकार से किया जा सकता है दोस्तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि प्याज की इस तरह से किड़ने को मजबूत करती है और बार बार बेशाब करने की समझा को भी दूर कर देती है दोस्तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि किस परकार से प्याज की चाय बनाई जा सकती है और उसके लिए क्या के सामगरियों की आवशकता पड़ती है इसके लिए आपको प्याज, नेंबू का रस, शेहद, चाय पती या फिर ग्रीन टी लेना होता है दोस्तो सबसे पहले स्टैब में आपको एक प्याज लेना है और उसको धो लेना है और उसको छोटे-छोटे टुकडों में काट लेना है इसके पश्चात आप दूसरे स्टैब में दो कप पानी के अंदर इन प्याज के टुकडों को डाले और पानी को उबाले ले इस पानी के अंदर आप आदा चमच चाय की पती भी जरूर डाले जब पानी अच्छी तरह से उबल जाये तो आप उसे नीचे उतार लीजी और उसे अच्छी तरह से चान लीजी और उसे चानने के पशात उसे नीचे रख कर उसे कुछ देर के लिए गुनगुना होने के लिए छोड़ दीजी अब इस चाय के अंदर आपको आदा चमच नेमबू करस और एक चमच शेहद को मिलाना है इस तरह से यह आपकी चाय तयार हो जाती है दोस्तो प्याज की इस चाय में वाइटमिन सी होता है जो इम्मिनूटी को बढ़ाता है और रोगों को शरीर से दूर करता है यह चाय इंसूलिन को बढ़ाकर टाइप टू डाइबिटेज में रहा दिलाती है सिर्फ इतना ही नए हाइपरटेंसिन का खत्रा भी कम कर देती है इस चाय का सबसे बहतरीन फाइदा यह होता है कि यह वजन को खम करती है अनिद्रा को दूर कर देती है इसका गुलनशील फाइबर कोलोन कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकता है यह चाय आँच से टॉकसिन दूर करती है और तवचा में रंगत लाती है इसके अलावा भी चाय के कई फाइदे होते हैं जो कि कोलोन को साफ रखने में मददकार होते है यह गुलनसील फाइबर तवचा और आँच से टॉकसिन को बाहर निकाल कर कैंसर सेल्स को बनने से रोकते हैं दोस्तो निद्र आने की समश्या में प्याज की चाय का सिवन बहुत ही असरदार होता है इससे निंद आना शुरू होगा और अच्छे निंद आपको आने लगेगी दोस्तो प्याज के फाइदे यहीं खतम नहीं होते हैं बलकि इससे और भी बहुत गजब के फाइदे आपको मिल सकते हैं आप शायद यह जानकर चौंग जाएंगे कि प्याज हमारी कम होती है शमरन सकती को लटा सकता है जो कि आजकल की सबसे बड़ी समश्याओं में से एक होती है दोस्तो अपने दिमाग को फूरतिला और तेज करने के लिए आपको तीन समगरियों की आवश्यक्ता होती है इसमें आपको प्याज का रस, अदरक का रस और देसी गाएं के गी की आवश्यक्ता होती है और दोस्तो आपको गी भी देशी गाएं का लेना है और यदी हो सकता है तो आपको उस गाएं का गी लेना है जो कि खेतों में घूंगूं कर विचरती हो दोस्तों अक्सर नौर्थ साइड में आपने ये देखा होगा कि ये एक साथ जंड में विचरन करती है क्योंकि वो कई परकार की जड़ी भूटियों का सेवन करती है इसलिए ये घी हमारे लिए बहुती कजब का फाइदे मंद होता है जिसका असर आप अपने शरीर पर महसू कर सकते हैं तो दोस्तों यदि आप देशी गाए के घी का इस्तिमाल करते हैं तो ये सोने पर सुहागा हो जाता है तो दोस्तों सबसे पहले प्रयोग इंस समर्ण सक्ति को बढ़ाने के लिए आपको एक चमच प्याज के रस में एक चमच अधरक का रस और एक चमच देशी गाए के घी को मिलाना है और इस मिशरन को आपको रोजाना दिन में दो बार सेवन करना है इस मिशरन का नियमित रूप से सेवन करने से आपकी समर्ण सक्ति बढ़ती है और आपका दिमाग तेज और फूर्तिला हो जाता है मस्तिज की शक्ति को प्रीन उपाए होता है दोस्तों यदि आप पीलिया रोक को दूर करना चाहते है तो उसमें भी आप प्याज कप्रेओं कर सकते हैं पीलिया रोक से प्रेशान लोगों को तीन चमझ प्याज के रस में दो चमस शेहद मिलाना है इस मिश्रन को आप प्रात्यकाल खाली पेट चाटें इसके सेवन से इम्मिनिटी बढ़ती है और शरीर के रोक से लड़ने की शक्ती बढ़ जाती है और यही शक्ती जल्द ही पीलिया रोक को भी दूर कर देती है दोस्तो यह दिया बार बार पेशाब आने की समश्या से परिशान है तो भी आप प्याज का फ्योग कर सकते हैं दोस्तो यह दिया बार बार पेशाब आने की समश्या से परिशान है तो यह किड़नी के कमजोर होने के लक्षन हो सकते हैं तो दोस्तों अपनी कमजोर केड़नी की ताकत को बढ़ाने के लिए आप 50 करम प्याज के टुकड़े लें और उन्हें एक लिटर पानी में 10 मिनट के लिए अच्छे से उबाल लें पानी के अच्छी तरह से उबल जाने के बाद आप इसे नीचे उतार लें ये उपाई जल्द ही आपकी समयशा को दूर कर राहत परदान करता है दोस्तों डायबेटीस को नियंद्रित करने के लिए आप रोजाना खाने के साथ प्याज का सिवन आवश्य करें क्योंकि प्याज इंसुलिन को बढ़ाता है जिससे डायबेटीस कंट्रोल हो जाती है पाईरिया होने पर भी आप प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं पाईरिया होने पर आप प्याज के एक टपड़े को तवे पर गरम कर लीजी और फिर उसे दातों के नीचे दबा करें मुह को बंद कर ले दस मिनट के बाद मुह में लार इकटा हो जाएगी उस से लार को मुह के चारो तरफ गुमाएं और फिर उसे निकाल कर फैंक दे ये उपाई आपको दिन में चार से पांच बार करनी चाहिए इस उपाई को आपको दिन में चार से पांच बार करना है एक सब्ताह के अंदर ही आप इस नुस्के के दवारा पायरिया की समशा को जड़ से निकाल फैंकेंगे तो दोस्तों इस परकार से आप प्याज की चाहे प्याज के रस से कई बहतरीन स्वास्तला प्राप्त कर सकते हैं तो यदि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आही हो तो किरपिया इसे लाइक जरूर कहरे है और अपने मित्रों और सागे संबंधियों तक इसे पहुंचाने के लिए किरपिया इसे शेयर भी जरूर कीजिए धन्यवाद दोस्तों झाल किरपिया झाल है झाल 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 झाल